बाबुशो वराम राजी ये कलामा विध्याले अलवर की भूवल वे भाग में अध्यनरत सभी विध्यार्थियों का मेरी डॉक्टर सत्यदेव ओल्लाइन क्लास में हार्दिक स्वागत करता हूँ आज की कलास में हम जिस टोपिक के बारे में चर्चा करेंगे उस टोपिक को नाम है महासागरी ये उच्चावच हम सबी जानते हैं कि जिस प्रकार से धरातलिय भाग पर अनेक उच्चावच मौजूद है ठीक उसी प्रकार से महाशारों के अंदर महासागरी नितल पर उच्चावच ये भन्नता मिलती है अर्थात कहीं पठार कहीं बैदान कहीं कटक गरतित्यादी मिलते हैं इसे ही महासागरी नितल कुछ चामच कहते हैं इसको हम सामा निभासा में इस प्रकार से समझ सकते हैं कि जैसे एक तालाब होता है और तालाब में जब हम इंटर करते हैं या उसमें अंदर जाते हैं तो अंदर की जो बॉटम होता है उस तालाब का जो पेंदा होता है तली होती है वो सभी जगे एक समान नहीं रहती कहीं प मासागरी उच्चा बच्चें इनको प्रजेंट करने के लिए हम उच्चितामिति वक्र का प्रियोक करते हैं अब हम उच्चतामित्ती वक्र को ibsometric करभी कहते हैं महासागरी उच्चा वच्चों को उच्चतामित्य वक्र द्वारा दर्शाते हैं यह वक्र वस्तोत है दरातल पर इस्तितु उच्चे स्थानों को सागरी नितल से जोड़ता है या मिलाता है 1921 में कैसी नों ने उच्चावचों को मापन किया था अब एक सब्द आई सो बात समान सामुद्रिक गहराई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आई सो बात कहलाती है माशागरी नितली उच्चावचों मैं उपको दो भागों में बांट करके पड़ते हैं एक तो माशागरी नितल की प्रमोक उच्चावच मेजर रिलीव फीचर और एक हैं आपके गहराई उच्चावच प्रमोक उच्चावचों माधी पे मगन तटाता है माधी पे मगन ढालाता है माशागरी गरतेया ट्रेंज अन्ते सागरीय केनियन अगाज सागरिय मैदान और अगलाय मैदान द्रोनी या बेसिन इसी प्रकार से जो गोण उच्चावच्चे हैं उनमें सागरिय परवत, सागरिय पठार्य गयोट, प्रवाल भित्ती, लेगून, सागरिय पुलिन, बंद सागर, सीमन सागर और दीपिय चाप तो इस प्रकार से माशागरिय जो भाग हैं, उनके बोटम पर अनिक प्रकार की उच्चावच्चे भिन्नता मिलती हैं, पर उच्चावच्चे भिन्नता ही माशागरिय ने तलिए उच्चावच्च कहलाते हैं सबसेर्फ महत्पूर्ण जो उच्छा बचे वो है माधीपिय मगन तट माधीपों के किनारे वाला वह भाग जो मास्यागरी जल में डूबा रहता है मगन तट कहलाता है अर्थाथ जब जब समुद्र में अंदर गुशते हैं तो सिरुवात का जो भागे जो सामानिते कम गहरा होता है उसको मगन तट कहते हैं यह 16 सागरी छेतर है जो तट से सटा होता है इसकी औसत गहराई 200 मीटर होती है धाल अतियंत मंद जो समुद्र की ओर होता है माधिपों के छज़े की रूप में निकले होने के कारणी से माधिपे छज़्या भी कहते है जहां तट के किनारी परवत मिलते हैं वहां मगन तट सकरे हैं जैसे रोकी रो इंडीज तथा इसके विपरीद जहां तटवर्ती छेत्र मैदानी है वहां मगन तट अधिक चोड़ाए अर्थात तटवर्ती धरातलिये श्वरूप का प्रभाब मगन तट की चोड़ाई पर पड़ता है भोजन की परचूरता सूर्य के प्रकास और कम गहरे पानी के कारण निमगन तट व्यपसाय के लिए उप्योक्त माने जाते हैं आर्टिक महाशागर का मगन तट विष्व में सरबादिक 1280 किलोमीटर चोड़ाए इसके साथ साथ उत्तर पक्षिम यूरोप में भी डौगर बैंक तथा उत्तरी अमेरिका के पूरम में ग्रांड बैंक में मगन तटों की चोड़ाई यह देखे यहाँ पर यह ध्यान रखने योग बिंदू हैं कि विष्व के जो दो प्रिषिद मचली उत्तपादक शित्रे एक यूरोप के पक्षिम में हैं जो डौगर बैंक के नाम से जाना जाता है और एक उत्तरी अमिरिका के पूरम में जो न्यूफाउंड लेंड है कनाडार यू सादनों की प्राप्ती मगन तटों से होती है विष्व में कुल तेलिम गैस का लगभग 20% उत्पादन मगन तटों से ही होता है भारत का मुंबई हाई तेल चेत्र अपतर थथा मगन तट पर ही इस्तित है यहाँ पर यह मानचित्र दे रखा है और यह ध्यान रखें जब हम किसी प्रशन का उत्तर विष्वित ध्याले परिक्षाओं में दें तो वहाँ पर इस प्रकार के मानचित्र जरूर बनाएं जिससे मार्किंग है वह आपकी अच्छी होती है तो यहाँ पर देख रहे हैं आप जो रौकी और इंडीज परवत है उसके जो पक्षम का जो मगन में देख भारत के पूरी मगन देख अपेक्षाओं में देख चोड़ा है क्योंकि पक्षमी तटके साथ साथ वस्तोते निमंजन के प्रमान मिलते हैं तता पक्षमी घाट परवतने होकर के एक कगार ढाले विस्प का सबसे चोड़ा मगन देख साइवेरियन सेल पर आर्ट कि होती है जबकि एक समुद्री मिल यह नौ टीकन मील 1.8 किलो मिल की, एक मिल बराबर 13306 हिंच होते हैं माधी पे धाल, माधी पे मगन देख तठक गेहरे माशागर है माशागरी अब मैदान के मद लिस्तित होता है, माधी पे मगन देख के आगे सागर की और तीब्र धाल पर संपून मासागरों का 8.5 प्रतीशत भाघ पर फ्रोण ह्माइम मौ उस्वाहद में साथ प्रतीशत अर्टिक मासागर में बार्पूंट 4 प्रफीशत age खोके हिन्द मासागर में छेपट पॉंट पाँच प्रतीशत भाघ मोगन धाले न्युक्त धाले माशागर के मद्ध में भी कटक इस्था जिसकी लबाई लगभग 9000 किलो मीटर है माशागर्य गर्थ ट्रेंच या गंभीर ये माशागरों की गहरी सक्री तलिये इस्तरा करती हैं ज्यादा तर इनका निर्मान प्लेट वेबर्थन की द्वारा होता है अठारह-सो-چौंत-TAR में चैलिंज रभीहां के दोरान सत्तामन गर्थों का पता चला था माशागर्य मैदान या बेशिन अगाश सागर्य मैदान बेशाल से निर्मे संरचना है तता सम्तल्त एवं सपाट इस्तला करती है संपूर माशागर का 70 पृतिशत भाग मैदान है प्रशांद माशागर का 80 पृतिशत हिंद माशागर का 80 पृतिशत अट्लांटिक माशागर 54 उन प्रतिसत अगात सागरी मैदान है अट्लांटिक माशागर में सागरी मैदानों के अपेक शक्रत कम विस्तार के कारण माधी प्यम बगन तटों का दिक चोड़ा होना है उसत गेराई तीन अजार से छेजार मीटर है इनके कई उब्भाग है जो अनेक छेत्रिय नामों से ज माधिक मिलता है और लास्ट है अंते सागरी केनियन माशागरों के अंदर तट के सामने इस्तित लमवत केनियन अंते सागरी केनियन कहलाते हैं विसमें अधिकतर अंते सागरी केनियन नदी मुक के सामने निर्मत होते हैं माधी पे मगन ढाल पर तीब ढाल वाली अंते सागर कंद्राओं को से केनियनों का निर्मान होता है इसी के साथ आपका बहुत-बहुत धन्रवाद थेंक यू थेंक यू सो मच